नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सरकारी ड्रीम यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस Video में मैं आपको बहुत सारे सवालों के जवाब देने वाला हूं। ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपके ये सवालों के जवाब दिए हैं, लेकिन क्या है, हर रोज़ नए सब्सक्राइबर जुड़ते हैं, बहुत सारे लोग नए जुड़ते हैं, वो Instagram पर भी मैसेज करते हैं और कमेंट्स में भी। तो मुझे ये बातें रिपीट करनी पड़ती है क्योंकि हर रोज़ नए कैंडिडेट्स जो नए सब्सक्राइबर होते हैं वो जुड़ते जाते हैं। तो पहला जो है क्वेश्चन ये आ रहा था कि आप लोगों के लिए बिग न्यूज़ है, ठीक है ना, मैं लास्ट में बताऊँगा भर्ती प्रक्रिया कब खत्म होगी, ठीक है। भर्ती प्रक्रिया देखो, एडिशनल कैंडिडेट के भी एडमिट कार्ड आ चुके हैं, आपने यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन मैंने नहीं बनाई क्योंकि मैं थोड़ा श्योर नहीं था, लेकिन अभी मुझे पता चल चुका है कि सच में एडमिट कार्ड आ चुके हैं, ठीक है। तो एडिशनल कैंडिडेट के एडमिट कार्ड आ चुके हैं और उनका भी दस नवंबर तक जो है रीमेडिकल खत्म हो रहा है। और जो ऑलरेडी पैंतालीस हज़ार कैंडिडेट है जिनका आर एम ई चल रहा है, ठीक है, तो उनका भी दस नवंबर को और एडिशनल कैंडिडेट का भी आर एम ई, मतलब दोनों का एक साथ ही दस नवंबर को खत्म हो रहा है। इसका मतलब है भर्ती प्रक्रिया दस नवंबर को खत्म हो रही है, ज़्यादा से ज़्यादा ग्यारह नवंबर को खत्म हो रही है, ठीक है। आपके पहले क्वेश्चन का आंसर मैंने एकदम जल्दी जल्दी दे दिया ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। और एक बात, जितने भी कैंडिडेट है, ठीक है, जिनका रीमेडिकल के रिगार्डिंग एडमिट कार्ड नहीं आया, जो पैंतालीस हज़ार कैंडिडेट थे, उनका एडमिट कार्ड अगर नहीं आया है तो आप बीच बीच में चेक करते रहिएगा, अगर आ जाता है तो, क्योंकि मेरे पास दो तीन कमेंट्स आए थे जिन्होंने बोला था कि मैं हमारा कम से कम पंद्रह दिन बाद आया, बीस दिन पे बीस दिन बाद आया था एडमिट कार्ड। तो ऐसे कोई कैंडिडेट हो जिनका एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो रहा है तो वो फिर से आ, मतलब चेक करते रहना, आ जाता है तो आ जाता है, अगर नहीं आता है दस नवंबर तक भी नहीं आता है तो आप समझ लेना कि आपका एडमिट कार्ड नहीं आया है, क्योंकि हम एकदम फिक्स नहीं बता सकते कि आपका एडमिट कार्ड नहीं आया है, क्योंकि कोई लिस्ट वगैरह नहीं अपलोड की है सीआरपीएफ वालों ने या एसएससी ने कि उसमें लिखा हो कि भाई इतने लोग हैं जिनका एडमिट कार्ड आ चुका है और इतने लोग हैं जिनका एडमिट कार्ड नहीं आया है, ऐसी कोई भी लिस्ट वगैरह नहीं आई है इसके रिगार्डिंग। तो इसलिए मैं आपको बोला कि बीच बीच में चेक करते रहिएगा, अगर आ जाता है तो आप अपने सेंटर पर चले जाना री मेडिकल के लिए, अगर फिर भी नहीं आता है, दस नवंबर भी चली जाती है, ग्यारह नवंबर भी चली जाती है, ग्यारह नवंबर भी चली जाती है, तो आप फाइनली ये समझ लेना कि आपका एडमिट कार्ड नहीं आया, आपको रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये ये पूरी बातें हो गई, जितना भी कन्फ्यूजन था ये सब जितनी भी बातें मैं आपको बता रहा हूँ ये सारे कमेंट्स के अकॉर्डिंग और Instagram पर मैसेज के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट मुझे कमेंट्स करते हैं कि सर हमें बहुत ज़्यादा डर लग रहा है क्योंकि अभी भर्ती प्रोसेस बहुत ही ख़त्म होने के कगार पर है, अभी दस नवंबर ज़्यादा दूर नहीं है और उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट वगैरह का प्रोसेस शुरू हो जाएगा, हमें बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, हमारे बहुत नंबर कम है। देखो भाई, नंबर किसी के सौ ज़्यादा नहीं है, किसी के पचास नंबर ज़्यादा नहीं है, सबके नंबर क्या है, किसी का दो नंबर, किसी का पाँच नंबर है, किसी का दस है, किसी का बारह है, किसी का पंद्रह है, ठीक है, ज़्यादा भी हो सकता है, वो मुझे नहीं पता। देखिए आप ऐसा मत सोचिए कि मेरा नंबर कम है तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। बहुत सारे ऐसे स्टेट है जहाँ पे कट ऑफ एक नंबर, दो नंबर, आधा नंबर भी बढ़ने वाली है, क्योंकि SSC GD की भर्ती प्रोसेस में अठारह से फॉर्म भरे हैं और अभी दो हज़ार इक्कीस आने वाला है, ठीक है ना, अभी दो हज़ार बीस चल रहा है लेकिन इक्कीस आने वाला है। तो सोचो दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार बीस के बीच में कितने ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन हो चुका है ऑलरेडी, कहीं ना कहीं नेवी, एयरफोर्स, आर्मी या ट्रेडमैन वगैरह, बीएसएफ ट्रेडमैन का सिलेक्शन हो गया, आर्मी के सिलेक्शन हो रहे। तो SSC GD के बहुत सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन जो है दूसरी वैकेंसीज में हो चुका है और उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है अभी तक, वो इसलिए क्योंकि कोविड नाइन्टीन का प्रॉब्लम चल रहा है। लेकिन जो दो हज़ार में थे या 2018 में थे, वो कैंडिडेट का सिलेक्शन हो चुका है, वो अपने अपने जॉब पे चले गए। और 2020 में भी जनवरी फरवरी मार्च में तक के जितने भी कैंडिडेट थे उनका सिलेक्शन हो चुका है और वो चले भी गए। लेकिन जब से मार्च में से कोविड नाइन्टीन का प्रॉब्लम शुरू हुआ तब से जो कैंडिडेट है वो वेटिंग पर है और अभी धीरे धीरे थोड़ा आर्मी वगैरह का ज्वाइनिंग लेटर आना शुरू हो चुका है, क्योंकि मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स वगैरह में आए हैं जिनका सिलेक्शन हुआ था उनके रिगार्डिंग, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा अपडेट्स वगैरह आती रहती है। ये बहुत सारी मतलब मैं पूरा दिन जो है ऑनलाइन रहता हूँ, आप लोगों को पता है मैं इंस्टाग्राम पर भी रिप्लाई जल्दी कर देता हूँ। मैं इसलिए बोलता हूँ कि आपको कोई क्वेश्चन करना है, कुछ पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम आईडी सरकारी ड्रीम है, ठीक है। तो अभी आप ज़्यादा मत डरो, ये ये जो डर है ना ये सबको है, ये मुझे भी है, आपको भी है, सबको है, तो इसमें ज़्यादा सोचने की बात नहीं है। एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है, आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है, सॉरी आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है वो आएगा, फाइनल मेरिट लिस्ट भी आएगा। वो कब आएगा मैं आपको आगे बताता हूँ। देखिए फाइनल मेरिट लिस्ट जो है आपका 10 नवंबर को तो भर्ती प्रोसेस खत्म हो जाएगा, ये तो आपको भी मुझे भी पता है, ठीक है, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं। दूसरा, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट कब आएगी, ये क्वेश्चन आता है। तो देखो एसएससी सीआरपीएफ को कुछ का टाइम लगेगा, ठीक है ना, फाइनल मेरिट लिस्ट बनाने में। फाइनल मेरिट लिस्ट तो क्या है, वो सारा कोडिंग में उन, उनके पास एक सॉफ्टवेयर है, उसको सारा डाटा वो देंगे कि भाई ये कट ऑफ है, इतने स्टेट है, इतने कैंडिडेट है, वो सारा डाटा जो उन, वो सॉफ्टवेयर को प्रोवाइड कर देते हैं। उसके बाद उस सॉफ्टवेयर का काम होता है एक फाइनल मेरिट लिस्ट बनाना, एक कट ऑफ बनाना, वो काम वो सब करता है, ठीक है, क्योंकि उसको उसको बना ही कुछ ऐसा ऑटोमेटिकली बनाया गया होता है, ठीक है ना, वो ऑटोमेटिक सब काम कर देता है। सिर्फ उस उसको सिर्फ इंस्ट्रक्शन देने होते हैं कि भाई इस स्टेट में इतने कैंडिडेट है, ये कैटेगरी में इतने कैंडिडेट है, ये कट ऑफ है, उसको सब चीज़ें बताई तो वो ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें जो सब कुछ काम कर देता है और उसके बाद वो प्रिंट आउट निकाल के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर देते हैं पीडीएफ, ठीक है, यही प्रोसेस होता है। लेकिन ये प्रोसेस जितना मैं आपको आसानी से बता रहा हूँ इतना आसान नहीं होता है, ठीक है ना, इसके लिए टाइम लगता है, इसके लिए सारा प्रोसेस करना होता है, ठीक है ना, क्योंकि एक भी कैंडिडेट का नुकसान नहीं होना चाहिए। एसएससी और सीआरपीएफ ये दोनों चीज़ दोनों मिलकर ये पूरा प्रोसेस करते हैं। और फाइनल मेरिट लिस्ट जो कैंडिडेट पूछते हैं कि फाइनल मेरिट लिस्ट सीआरपीएफ की वेबसाइट पे आएगा या एसएससी की, तो देखो फाइनल मेरिट लिस्ट जो है ये वो सीआरपीएफ की वेबसाइट पर भी आता है और एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आता है। लेकिन तो 10 नवंबर को अगर भर्ती प्रोसेस खत्म हो जाता है उसके बाद सीआरपीएफ सीधा एसएससी जीडी की फाइनल मेरिट लिस्ट के काम में लग जाएगी और उसको 20 दिन लगता है, एक महीना लगता है, वो बता नहीं सकते, लेकिन मैं दिसंबर के लास्ट तक आपको बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप ज़्यादा मतलब मुझे परेशान ना करो कमेंट्स करके, तो सर आपने तो नवंबर बोला था अभी भी नहीं आई। तो दिसंबर के लास्ट तक आपका फाइनल मेरिट लिस्ट 100% आ जाएगा। जो कैंडिडेट बोला है ना कि जनवरी में आएगा, फरवरी में आएगा, तो भाई हद से ज़्यादा भर्ती डिले हो चुकी है, आप ऐसा मत कमेंट्स किया करो, आप थोड़ा कमेंट्स किया करो, ठीक है ना। मार्च में हमारी भर्ती प्रोसेस खत्म होने वाली थी, जून जुलाई में हमारी फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाती, ज्वाइनिंग लेटर आना शुरू हो जाता अगर कोविड नाइन्टीन नहीं आता। हमारी भर्ती मतलब हद से क्या बताऊँ मैं आपको, क्या आप सिचुएशन आपके सामने है, क्या प्रोसेस है, ठीक है ना, इतना ज़्यादा हंगामा हो चुका है कोविड नाइन्टीन की वजह से, इसलिए ये सारा प्रोसेस है। देखिए आपका रीमेडिकल का प्रोसेस जो है वो 10 नवंबर 11 नवंबर को ख़त्म होने के बाद सीआरपीएफ एसएससी खुद इस भर्ती प्रक्रिया को ख़त्म करने में लगी है। आपने बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल वगैरह पढ़े होंगे, क्योंकि न्यूज़ आर्टिकल में कुछ बातें होती है ना वो रियली रियल होती है, ठीक है, बस ये बात है कि वो थोड़ा बड़ा चढ़ा के लिखते हैं, ठीक है।
तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि फाइनल मेरिट लिस्ट जो है आपका दिसंबर से पहले, मतलब दिसंबर लास्ट तक आ जाएगी, ठीक है। दिसंबर लास्ट तक आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट हंड्रेड परसेंट आ जाएगी। और इसके रिगार्डिंग मैंने एक मेरे फ्रेंड है, ठीक है, जिस सीआरपीएफ में दिल्ली हेडक्वार्टर्स में ही काम करते हैं, उनसे मैंने पूछा है, उनसे बात की है और वो मुझसे पूरी जानकारी निकाल के मुझे देने वाले हैं। लेकिन उन्होंने बोला कि 10 नवंबर मेडिकल ख़त्म हो जाने दो, उसके बाद जो भी आगे की प्रोसेस होगी मैं आपको बताऊंगा, और उसने मुझे बताने के बाद मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, अपने चैनल के माध्यम से। तो आप चैनल सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन प्रेस करके रखना, ताकि वो जो मेरा फ्रेंड है उसने मुझे जो भी जानकारी देगा रियल, वही मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो आप सिर्फ चैनल सपोर्ट करना, ठीक है, चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक करना, तब जाके आपको Video मिलेगी, क्योंकि यूट्यूब का बहुत पंगा है नोटिफिकेशन को लेकर। मुझे दो तीन भाइयों के कमेंट्स भी आए थे कि भाई हमें आपकी Video की नोटिफिकेशन नहीं मिलती। तो आप चैनल सब्सक्राइब करने के बाद देखिए मैं आपको एक Video में दिखा रहा हूँ, जैसे सेम आपको ऐसे ही सब्सक्राइब करना है, तब जाके आपको नोटिफिकेशन मिलेगी, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अभी दूसरा कमेंट जो आता था कि भाई फाइनल मेरिट लिस्ट तो आ जाएगी, ठीक है, आप बोल रहे हो कि दिसंबर में फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाएगी, तो चलो मानते हैं कि आ जाएगी, उसके बाद ज्वाइनिंग कब होगी? तो देखिए ज्वाइनिंग को लेकर सीआरपीएफ भी नहीं खुद बता सकता कि वो ज्वाइनिंग कब कराएगा, ठीक है, क्योंकि एक उनका ऑफिशियली कैलेंडर अपलोड होता है, उसमें सारा शेड्यूल होता है कि किस सेंटर पे कितने कैंडिडेट्स को ट्रेनिंग के लिए बुलाना है, ठीक है, उनका ट्रेनिंग किस डेट से लेकर किस डेट तक चलेगा, ये सारा शेड्यूल करना पड़ता है, ठीक है। और उन, उनका कोई एक सेंटर नहीं होता है कि वो जल्दी जल्दी कर लेंगे, तो थोड़ा प्रोसेस में टाइम लगता है। सीआरपीएफ नहीं जानता कि बीएसएफ कब करेगा, बीएसएफ नहीं जानता कि एसएसबी कब करेगा, तो ये अपने अपने डिपार्टमेंट के ऊपर होता है। वो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट आने के पंद्रह दिन बाद ही आपको ज्वाइनिंग लेटर भेज सकते हैं, या एक महीना भी लग लग सकता है, या डेढ़ महीना भी लग सकता है, ठीक है। तो आप ज़्यादा टेंशन मत लो इस बात को लेकर। फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ गया ना, आप गंगे ना लो, ठीक है ना, कोई टेंशन नहीं, कुछ मतलब प्रॉब्लम नहीं, सिंपल नॉर्मली जितने भी आपके फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद से लेकर ज्वाइनिंग के बीच में जितना भी टाइम बचता है, अपने फैमिली के साथ एंजॉय करो, पार्टी करो, मौज मस्ती करो, ठीक है, एकदम मतलब नॉर्मली, ठीक है। नहीं तो आप <laughs> मैं मैं बोल रहा हूँ कि आप मौज मस्ती करो, आप शराब पीने लग जाओगे, सिगरेट पीने लग जाओगे, तो सुट्टा मत फूकना, ठीक है। तो मैं जो बोल रहा हूँ उसका थोड़ा सीरियसली मत लेना, तो मतलब इंजॉय करना, ठीक है, अपनी जो लाइफ है उसको इंजॉय करना, क्योंकि एक बार अगर आप ट्रेनिंग के लिए चले गए तो छुट्टी के लिए तरसोगे, ठीक है ना, रियलिटी, क्योंकि मेरे फ्रेंड मुझसे शेयर करते हैं बातें तो तरसते। मेरा एक फ्रेंड है जिसका अभी सेलेक्ट मतलब सिलेक्शन हो गया था नवंबर 2018 में, वो ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई, शपथ परेड भी हो गई, लेकिन आज तक घर नहीं आए, आज तक घर नहीं आए, क्योंकि उसको छुट्टी नहीं मिल रही कोविड नाइन्टीन की वजह से, वो अभी तक वही फंसा है, कम से कम तेरह से चौदह महीना हो गया है, ठीक है ना। और मैं ये झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं एकदम रियल बता रहा हूँ, ठीक है ना। कोविड नाइन्टीन की वजह से उसको घर आने आने ही नहीं दे रहे, वो अभी आसाम में है, ठीक है। तो ये ये कंडीशन है, ठीक है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद जो है वो फोर्स के अकॉर्डिंग है, वो फोर्स कब आपको बुलाती है, ठीक है। उनका अगर ऑलरेडी सब सेलेक्ट मतलब ट्रेनिंग सेंटर वगैरह सब शेड्यूल है, कैलेंडर शेड्यूल है, तो वो आपको जल्दी से जल्दी बुला लेंगे, ठीक है। कोई तो कोविड नाइन्टीन का थोड़ा प्रॉब्लम है, इसलिए ये सब प्रोसेस है, नहीं तो अभी तक तो हमारी आधी से ज़्यादा ट्रेनिंग हो चुकी होती, आप लोगों के सामने सारी चीज़ें हैं, बताने की ज़रूरत नहीं, लेकिन जो है सो है, चलो जो होता है वो अच्छे के लिए होता है। तो बारह नवंबर को सबको दिल्ली आना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मेरी बातें पहुंचाओ, रणबीर सिंह जी के Video पहुंचाओ, ताकि सबको जानकारी मिले। मुझे बहुत सारे भाई कमेंट्स करते हैं कि भाई बारह नवंबर को दिल्ली क्यों आए, बारह नवंबर को क्या है। अरे भाई आप लोगों को इतनी वीडियोज़ देता हूँ, आप देखते क्यों नहीं, मुझे नहीं पता।
जो भी है हमारे भाई रोज़ देखते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सब्सक्राइब करके लगा लेकिन Video नहीं देखते, तो उनको तक उन तक इन्फॉर्मेशन पहुँचेगी कैसे, ठीक है ना। तो बारह नवंबर को दिल्ली आना है, वहाँ पे हम शांतिपूर्ण तरीके से मार्च करेंगे, सरकार तक हमारी बातें पहुँचाएंगे कि हमारी SSC GD की वैकेंसी इंक्रीज़ की जाए, ठीक है। जितने भी मेडिकल फीट है उन सबको ज्वाइनिंग दी जाए, वेटिंग लिस्ट लाई लगाई जाए, ठीक है। और और जो भी कुछ हमारे क्वेश्चन है, ठीक है, वो जो भी क्वेश्चन है हमारे वो सब हम वहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, सरकार को हमारी बातें बताने वाले हैं। और ब्लैक मास्क पहन के आना है, ठीक है, और अपने स्टेट के झंडे वगैरह साथ में लेना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारा मतलब एक तरीके से प्रचार हो सके कि इतने लोग कहाँ कहाँ से आए हैं, ठीक है। तो जो भी है, ठीक है, सपोर्ट करना तभी जाके होगा। अगर आप एक उंगली से किसी को मारने जाओगे तो नहीं होगा, लेकिन वो पांचों उंगलियां अगर मुट्ठी बन जाएगा ना तो किसी का नाक टूट सकता है, ठीक है। तो मेरा समझाने का मतलब यही था कि एकजुट हो और एक एकदम से आना है सबको, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक करो। तो आज के Video में बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको नए और फ्रेश Video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।